निवर्तमान विधायक ज़फर आलम जो जाप से पर्चा भर करके अभी निकले हैं अनुमंडल से, अभी आइए इनसे बात करते हैं कि वो क्या मतलब जो पर्चा भरे हैं वो क्या चाहते हैं, जनता के लिए क्या करना चाहते हैं और किस हिसाब से उन्होंने मतलब पर्चा भरा है। सर, मतलब अभी जो पर्चा भर करके आप आए हैं, क्या जनता को संदेश देना चाहते हैं?
मैं जनता को ये संदेश देना चाहता हूँ कि simribakhtiyarpur की जनता ने पिछले 11 महीने में जो अपना जनादेश दिया उसका अपमान किया है राजद नेतृत्व ने और यहाँ के राजद के प्रत्याशी ने, उसने अपमान किया है। जनता, जनता को ये तय करना है कि विकास करने वाला विधायक चाहिए या विनाश करने वाला चाहिए, सेवा करने वाला चाहिए या मेवा खाने वाला चाहिए। न-, इस न-, अन्याय और जुल्म के खिलाफ न्याय और इंसाफ की लड़ाई में कूद गए हैं। जनता के हाथ में निर्णय है, जनता जैसा विधायक चाहेगी वैसा क्षेत्र का विकास होगा। मैंने कहा कि 50-60 साल में की तुलना करिए और 11 महीने के रेशियो से देख लीजिए कि 11 महीने में जितने क्षेत्र का भ्रमण मैंने किया है, एक एक गांव में 15 20 20 बार मैं गया हूं, तो उतना 5 साल में कोई विधायक नहीं गया है। इसलिए जनता ये तय करेगी कि हर दुख दर्द में, चाहे 2 बजे रात में हॉस्पिटल हो, थाना हो, ब्लॉक हो, अंचल हो, अनुमंडल हो, और यहाँ से लेकर के saharsa हॉस्पिटल से लेकर के पीएमसीएच और आईजीआईएमएस में इलाज के लिए लोगों की मदद करने वाला विधायक चाहिए या फिर घर में सोने वाला और 5 साल के बाद हर चुनाव में अपनी झलक दिखाने वाला विधायक चाहिए। ऐसे लोगों को जनता को नकारना चाहिए और जनता अपने लिए, अपने विकास के लिए, अपने क्षेत्र के विकास के लिए वो निर्णय ले कि कैसा विधायक चाहिए।
अभी तो आपने पर्चा भर दिया है, आगे की स्ट्रेटेजी क्या रहेगी, किस मुद्दे को लेकर के आप मैदान में उतरेंगे?
मैंने कहा कि जुल्म अन्याय के खिलाफ न्याय और इंसाफ की लड़ाई है। जो जनता के साथ ये अन्याय हुआ है, जनता विकास के साथ अन्याय हुआ है, उसके खिलाफ लड़ाई में है और जनता की अदालत में हम आ गए हैं। जनता को निर्णय लेना है कि विकास चाहिए कि विनाश चाहिए, न्याय चाहिए कि अन्याय चाहिए, जुल्म करने वाला होना चाहिए या अन-, न्याय करने वाला आदमी मिलना चाहिए, लोगों के गरीब गुरबा सबके दुख दर्द में काम आने वाला चाहिए या एसी में आराम करने वाला चाहिए, ये जनता को तय करना है।
तो जैसा कि आप सुन रहे थे विधायक ज़फ़र आलम जी को आप सुन रहे थे, ये कह रहे थे कि हमारा मुद्दा यही रहेगा कि न्याय को चुनना है या फिर अन्याय को चुनना है, विकास पुरुष को चुनना है या फिर जो विकास नहीं करते हैं उनको चुनना है। अब आने वाला समय ये बताएगा कि अब क्या होता है इन लोगों का, खैर तो वक्त बताएगा। आप बने रहे हमारे साथ और देखते रहें the bossnews. अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फेसबुक पर देख रहे हैं तो शेयर करें, फॉलो करें और लाइक करें। धन्यवाद।